फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मक्के की आटे की एकदम यूनिक तरीके से बिल्कुल ज़बरदस्त टिक्कियाँ। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार लगती हैं भाई। इसके साथ आलू मटर की सब्ज़ी तो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए दोस्तों, देरी न करके फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. So दोस्तों, बनाते हैं मक्के के आटे की टिक्की और इसके साथ मटर आलू की सब्ज़ी। सो फ्रेंड्स, मक्के के आटे की recipe बनाने के लिए और मटर आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 10-15 नए आलू ले लिए हैं और इस तरीके से मैं छील रही हूँ। आप देख सकते हैं। तो पहले मैं इनका छिक्कल निकाल लूँगी, जैसे मैं निकाल रही हूँ आपको इसी तरीके से निकाल लेना है। तो सही दोस्तों, अब मैं सारे आलू के अच्छे से छिक्कल निकाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सारे छिक्कल मैंने आलू में से निकाल लिया और उनको अच्छे से वॉश कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छे से साफ़ हो चुके हैं आलू। अब क्या करेंगे, अब इनको हम बॉईल होने के लिए रख लेंगे। तो चलिए दोस्तों, गैस पे मैंने कुकर रख दिया है और जितने भी आलू ना सारे मैं कुकर में डाल के और इनको ना प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे, इसको सीटी लगा देंगे। इतने हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई ले लेंगे और कढ़ाई में हमने सरसों का तेल डाल दिया है, इसको अच्छे से हम गर्म होने देंगे। तो चलिए दोस्तों, पहले हमारा तेल अच्छे से गर्म हो लेता है, इतने हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने तीन टमाटर और एक हरी मिर्ची ले ली है। अब क्या करेंगे, इनको ना अच्छे से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जो टमाटर है मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लूँगी, आप देख सकते हैं। और अब क्या करेंगे, मैंने ना यहाँ पे हरी मिर्ची भी कट कर ली थी, तो एक हरी मिर्ची मैंने कट करी थी। और गाइस, यहाँ पे टमाटर और हरी मटर मैंने छील कर रख लिए। तो चलिए दोस्तों, हमारा कढ़ाई का तेल भी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक चम्मच जीरा डाल दिया है। और गाइस, यहाँ पे हम क्या करेंगे, टमाटर डाल देंगे, टमाटर और हरी मिर्च एक साथ डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं, डालने के बाद इसको ना अच्छे से हम चला लेंगे पहले तेल में। ये देखिए दोस्तों, तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे से मैं इसको मिला लूँगी तेल में। ये देखिए दोस्तों, अब क्या करेंगे, इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम आधी चम्मच डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर और आधी चम्मच डाल देंगे हम हल्दी पाउडर और थोड़ी सी हम एक चुटकी डाल देंगे यहाँ पे हींग। और डालने के बाद इसको ना अच्छे से स्पैचुला से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे टमाटर में। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। अब क्या करेंगे, यहाँ पे स्वाद अनुसार डालेंगे नमक, जैसा आप नमक खाते हो आप वैसा डाल सकते हैं। डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए दोस्तों, अब क्या करेंगे, इसको ना अच्छे से हम टमाटर को ना मसाले में अच्छे से भुनने देंगे। इतने हम कर लेते हैं अपनी दूसरी तैयारी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे आलू भी अच्छे से उबल चुके हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने एक प्लेट में निकाल लिए, आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे से आलू हमारे बॉयल हो चुके हैं। अब क्या करेंगे, अब हमारा मसाला भी अच्छे से हो चुका है। तो चलिए चलते हैं अपने मसाले की तरफ। सो फ्रेंड्स, मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो यहाँ पे मैं आधी इंची अदरक ले लूँगी और कद्दूकस से अच्छे से कस लूँगी। तो आप देख सकते हैं गाइस, मैंने बहुत ही अच्छे से कद्दूकस कर लिया है अदरक को। और इसको ना अब क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले में। इससे ना गाइस बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो फ्रेंड्स, मैंने ये बहुत ही अच्छे से मिला लिया है। तो चलिए दोस्तों, इसको फिर से हम अच्छे से भूनने देते हैं। इतने क्या करेंगे, इसमें से थोड़े से हम आलू निकाल लेंगे, पाँच छः आलू निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो यहाँ पे मैं मटर डाल दूंगी पहले, और मटर को ना हम मसाले में अच्छे से भुनने देंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं इसको पहले अच्छे से मिला लेती हूँ और इसको अच्छे से इसमें भुनने देंगे।
सो फ्रेंड्स, मसाले में मटर भुन रही है, इतने हम क्या कर लेंगे, जो आलू उबले हुए थे ना उनको अच्छे से हाथों से मैश कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही अच्छे से इसको मैश कर लिया है, तो बहुत ही अच्छे से हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हमारी मटर भी अच्छे से मसाले में भुन चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है ना। और मसाले ने ना तेल छोड़ दिया, तो इसका मतलब ये है कि हमारा मसाला एकदम से परफेक्ट तरीके से भुन चुका है। तो चलिए दोस्तों, अब जो हमने आलू मैश किए थे ना वो आलू हम इसमें डाल देंगे, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सारे आलू डाल दिए हैं। अब क्या करेंगे, इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी आप अपने हिसाब से डालना, जैसा आप तरी खाते हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं कम ना तो कम डालूँगी ना ज़्यादा डालूँगी, मीडियम साइज़ में डालूँगी। तो पहले मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इस तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा सा पानी और डाल दूँगी मैं इसमें और अच्छे से ना इसको चला लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से इसमें पानी ऐड हो चुका है। अब क्या करेंगे, मैं इसमें से थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ले लूँगी और हाथों से इस तरीके से क्रश करके और डाल देंगे। इससे ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है आलू मटर की सब्जी में। तो फ्रेंड्स, अब इसको अच्छे से बॉईल होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से इसमें खदके लग चुके हैं। तो यहाँ पे मैंने हरा धनिया डाल दिया है। हरा धनिया डालने के बाद इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों, बहुत ही परफेक्ट तरीके से हमारी ये आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं इसको क्या करूँगी, एक बर्तन में निकाल लेंगे। इसको आप कर देंगे साइड में, फ्लेम को ऑफ करके। अब यहाँ पे मैंने एक परात ले ली है। परात में मैंने चार पाँच आलू ले लिए थे, इसको अच्छे से मैश कर लिया है। थोड़ा सा हरा धनिया भी कट कर लिया था और एक हरी मिर्ची कट कर लिया। अब यहाँ पे हम मक्के का आटा गूँथ लेंगे इस आलूओं में। तो चलिए दोस्तों, ये इसमें अच्छे से हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, अब ले लेंगे मक्के का आटा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आधी किलो हमने मक्की का आटा ले लिया है और इसको ना छलनी में अच्छे से छान लेंगे। तो गाइज़, आपको ना कोई भी आटा हो तो छानना ज़रूर चाहिए ताकि इसकी गंदगी हट जाए। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से ये आटा छन के तैयार हो चुका है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, जैसा आप खाते हो वैसा डाल सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी लाएंगे डालेंगे इसमें और जो थोड़े थोड़े से आलू लेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे। अभी हम थोड़ा थोड़ा आटा गूँथ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको आटा गूँथ लेना है। थोड़े से आलू लेने हैं और थोड़ा सा पानी डाल के इस तरीके से आपको आटा गूँथ लेना है। तो जिस तरीके से मैं कर रही हूँ आपको इसी तरीके से कर लेना है। तो इसको ना आटा सींचना भी बोलते हैं। तो इस तरीके से आपको आटा सींच लेना है। अब क्या करेंगे, एक लोई ले लेंगे इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से गोल गोल करके और हाथों की मदद से इसको ना अच्छे से बढ़ाना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हाथों की मदद से इस तरीके से इसकी टिक्कियाँ बना लेनी है। तो ना ये परफेक्ट बनती हैं बिल्कुल। तो आप देख सकते हैं बहुत ही परफेक्ट तरीके से बन चुकी है। अब मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक तवा रख लिया है गैस पे, फ्लेम को ऑन कर दिया है और मैंने यहाँ पे इस तरीके से डाल दी है टिक्कियाँ। गाइस, मैंने दूसरी भी टिक्कियाँ मैं इस तरीके से डाल दूँगी। इसी तरीके से एक साथ में चार टिक्कियाँ डाल दी हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है ना हमारी ये टिक्कियाँ। तो अब क्या करेंगे, अब इनको ना उलट पलट करके सेकेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब इसके ऊपर हम कुकिंग ऑयल डाल देंगे। रिफाइंड ऑयल होता है ना, उससे हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। आप चाहो तो इसको देसी घी से भी सेक सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैं उलट पलट करके और ऑयल डाल के, कुकिंग ऑयल डाल के इसको इस तरीके से सेक लूँगी। तो कितनी अच्छी बनी है, एक बार ट्राई करना गाइस, बहुत ही अच्छी लगती है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट तरीके से हमारी ये सिक रही है।
तो गाइस इसी तरीके और एक बात का ध्यान रखना, आपको ना फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखना है, इससे ना बहुत ही अच्छी सिक जाएँगी। तो फ्रेंड्स परफेक्ट तरीके से हमारी सिक्के तैयार हो चुकी हैं टिक्कियाँ। तो चलिए दोस्तों अब क्या करेंगे, एक के ऊपर रख के इस तरीके से हम इसको निकाल लेंगे। तो चलिए दोस्तों परफेक्ट तरीके से हमारी जो टिक्कियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। तो चलिए दोस्तों पास से भी दिखा देती हूँ। तो चलिए इसके अब कर लेते हैं हम प्लेटिंग। सो फ्रेंड्स ये देखिए गर्मा गर्म हमारे मक्के के आटे की टिक्कियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। और भाई इसके साथ मटर आलू की सब्जी आप देख सकते हैं कितनी यमी लग रही है देखने में। और इसके साथ हमने हरी मिर्ची भी ले ली है और भाई गुड़ ले लिया है। मक्के के आटे की कोई भी रेसिपी खाइएगा तो भैया गुड़ तो चाहिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता था। फ्रेंड्स आपको आज ही हमारी recipe कैसी लगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो चलिए दोस्तों मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए दोस्तों कितनी क्रंची एकदम परफेक्ट तरीके से बनी है, बहुत ही टेस्टी लगती है गाइस। एक बार ट्राई करना, बहुत ही यमी टेस्टी लगती है। तो भाई मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है और भाई मेरे घर में भी सबको पसंद है। तो आप इस तरीके से बनाएंगे ना तो आपके बच्चे बड़े सबको पसंद आएंगे। घर आए मेहमान को भी बनाकर खिला सकते हैं, खुश हो जाएंगे आपके मेहमान। एक बार खिलाएंगे ना तो परफेक्ट तरीके से बताएंगे और एकदम खुश हो जाएंगे। तो गाइस एक बार ट्राई करना, पर्सनली बता रही हूँ मैं अपने मुंह से क्या तारीफ़ करूँ, जब आप बनाकर खाएंगे ना तब बताएंगे आप कि आपको ये कैसी लगी। सो फ्रेंड्स आज की हमारी ये मक्के की आटे की recipe और मटर आलू की सब्जी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और भाई भर भर के लाइक कर देना, बिल्कुल भी कंजूसी मत करना। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि हमारे मक्के की आटे की टिक्की और मटर आलू की सब्जी आपको कैसी लगी। गाइस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सके और इंजॉय कर सके। सो गाइस फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच। बड़े हो तो आशीर्वाद दे, ढेर सारा प्यार दें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू recipe के साथ। Bye bye, take care, love you.